हलो फ्रेंड्स मैं डाक्टर पियस दिवारी आप सभी का स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे होमेपितिक दुबागी विशे में इसका नाम प्रसंटिला नाइगिरेंस है इसको आप कहां कब और कैसे यूज कर सकते हैं तो आज मैं आपको इसके बारे में बताने जा रहा हू चलिए शुरू करते हैं वीडियो दिखने के पहले मेरे चेनल को सब्स्क्राइब करना मत भूलेगा और बेल आइकन को दवाना मत भूलेगा तो दोस्तों एज जो है प्रसंटिला दवाई जो है इस स्पेशल जो है फिमेर पेसंट के लिए है हालांकि इसको छोटी बच्च स्प्रम यह है कि आप जो है पत्ती पत्नी का जहडा इसका पेसंट जो है बहुत ही सर्मिंदा रहता है बहुत ही सांथ सुभाव करता है बहुत ही धर वाली होती है तो अगर आप अपने वाइफ को डाड़ते हैं और डाड़ते ही ओ रोने लगती है बात बात में रोने लग यह एसे पेसेंट का mental symptom प्रावब्म ठीव हो जागा तो दोस्तों इसका अगला symptom है चेंजबिटी आप symptom इसका जो है symptom जो हमेशा चेंज होता रहता है जैसे पेसेंट जो है एक छण खुशी रहता है एक छण दुखी रहता है इसकी बात में इसका दर्द कावी सिप्टिंग पोरा करके एक दिन जोड कर दो दिन चोड कर जैसे आपका symptom रहे जैसिशाब शीवेटर है और तो तिस्या स्म्टम में डायरिया पर तो डायरिया कभी ओयार है कभी आपको लुज मुशन होगा उसका हर बार कदर चेंज होगा कभी पीला होगा कभी पतला होगा कभी साधा होगा मैंने हर बार आपका इस तूर का कदर चेंज होगा तो ऐसे स्म्टम में आप परसाटला को परसातर दीजे आपको आराम हो जाएगा दोस्तों इसका अगला सिंटर में नीध पर श्लिप पर जैसे जो है आदमी खाना खाना एक बात में सोने लगता है और फिर सुबह उठता है लेकिन इसका ठीक अपोजित होता है इसमें आपको रात में 11 जी आप सोने जाते हैं तो आ पर श्लिप आप तो उनके नीध की समस्या हल हो जाएगी दोस्तों इसका अगला सिंटर में गले पर गले में क्या होता है कि कभी कभी पेशन्ट बोलते हैं कि हमारे मौ में भूब थूक जिमा हो गया है तो इसमें क्या है सलाइबा जिमा रहता है और जब आप उसको थूकत अगला सिंटर में कि जो है अगर आप जो है बंद घर में रहते हैं जैसे जो है आप घर में हैं सब खिर्की दर्वाजा बंद कर दिये तो हमको सांस फूने लगती है हमको यह होता है कि जल्दी स बाहर नकले गेट खोले ने तो इसके पेशन्ट में होता है इसका पेशन्ट जो है इदम बंद कमेरे में सफोकेशन फिल करता है और खुली हवा चाहता है और यह चाहे दमा में हो या कोई भी डिजी जो अगर यह स्विंटम है तो आप पलसाट रिला के परोगी है पलसाट रिला जो है तीस पावर की जो है सुबस साम कुछ दिन दे दिजे ऐसे पैसे प बाते हैं मनें पिरित अंग को अगर दबाकर रखने से आराम मिलता है तो आप परसाट रिला 200 खा लिजी आपको आराम हो जाएगा इसकी प्रोटरिशी डिपेंड करती है कि आपका मर्ज कैसा है अगर आपको देश दर्ध है तो आप परसाट रिपीट डोज में खाईए त कर्याइब टिन ज्यादा सीवेट्रि है तो परसाट रिठीय न आसकी में थाईएगा तो दोस्तों रहा सिम्ट्रि अगरा नोस पर स्मयझ आप आप इस्मयझ को आप सुम्टें को जीज का आप और इस दो चाहा परसाट रिपिज आसनु य। ठीय में तू इनिन आतर में प तो दोस्तों, इसका अगला स्मिंटम है दान पर, अगर आपको दान दर्ध गरम चीशे तक्रिफ होती है, और ठंडे पानी सारा मिलता है, जैसे आपको दर्ध दर्ध है, तो आप जितना देर ठंडा पानी मोह में रखेंगे, उतना देर आपका दान दर्ध ठीद हो जाएगा तो फिर जो पानी को फेक देंगें, तो फिर दर्ध हो जाएगा, तो आप पर्साट लommा, 30 प्युझे धीARS को 3-5 करते हो जाहिए, ताब दक्सार दर्ध हमेशा रही हो जाएगा. दोस्तों इसका अगला सिंटम है फिमेल पर तो हालांक फिमेल पर कई सिंटम है लेकिन एक साथ में मैंने नहीं बता पाऊंगा अगर कोई फिमेल को एमेनुरिया हो डिस्मेनुरिया हो पीरियड जो है एक बार आता है फिर उख जाता है फिर आता है फिर उख जाता है इस 200 की पाउद दिने से हफता में दो बार तीन बार दिने से उसका पीरियड नार्मन हो जाएगा दोस्तों कभी कभी हमारे जीवन में आता है मौह को स्वाद गड़ गया है कारण जो भी हो बिमारी जो भी हो अगर मौह को स्वाद गड़ गया है तो ऐसा symptom है तो आप परसाध ला 200 एक दोश खाले जी आपका मुह का साथ ही हो जाएगा दोस्तों इसका अगला स्विंटर में फिमेल प्रेसेंट पर फिमेल प्रेसेंट अगर पिंदेंट है और उसको दर्द हो रहा है उसका अगर जो ए दोवाई आठो महेने से लगातार दिया जाए तो उसका जो है नार्म देलिवरी होगा और उसके साथ में सीमी सुगा 30 भी देना पड़ेगा तो आप परसाट जा 30 सीमी सुगा 30 अल्टरेनर करके दीजे तो प्रेसेंट का जो है डेलिवरी नार्मल हो जाएगा कोई दर्द नहीं होगा दोस्तों इसका एक सिंटम है जो छोड़े छोड़े बच् का आंक सर जाती है खुलती नहीं है बहुत देर बात खुलती है तो ऐसे बच्चों को आप जो है परसाट जिला 30 पाउर की आधा के पानी में एक बून डाल दीजिए और उसको जो है एक समस करके दो दो घंटे पर दीजिए तो आप छोटे बच्चों को जो आंक उरती है ए पर जोडा है जानते हैं तो उनको फोड़ा आगर ज्यादा बड़ा हो गया नाग पर हो गया जैदा परोगया या कहीं बड़ा पिछा हो दिखा़ते हैं डिचातर फोडों कोdestहाई था दिशन करना पड़ेगा तो ऐसे केस में आप टायू के साथ मिला कर उसको जो है करके फट जाएगा और आपको सर्जिश करने की जरूत नहीं पड़ेगी तो दोस्तों आज बने आपको पर्शाट इतला के बाहर हैं बताया जो सिंट्रम मिले आप उस द्वागों लेदेजे अगर आपको कुछ डाउट हो या प्रापर कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो आप हमको हाट सप में मैसेज के रिए प्रापर कंसल्टेशन की पूरी जानकारी आपको वीडियो के डिस्कॉप्शन नहीं मिल जाएगी आपको काल नहीं करना है इसे लाइक कीजे शेर कीजे अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो उसको उसको भी लाइक कीजे शेर कीजे तब तक मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में नमस्कार जय हिन जय भारत